अलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने Nokia C01 Plus Android मौइल फोन में आप 24R फोर्मैट सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि आफ कैसे कर सकते हैं और 24R फोर्मैट सेटिंग डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे से काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए यहां पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मौइल फोन में सैटिंग पेज आपको ओपन कर लिजिए सैटिंग पेज में आपको जो बटन दे रखा हैं इसे आपको सिलेक्ट करना रहा है और यह बटन आपका ब्लेक कलर में ओफ हो जाएगा याजनि कि आपकीस सैटिंग-но तरीकिसट के से ठीक है यानि ओफ यह सैटिंग क्युति से काम करेंगी हम्त्यों cardiovascular होने के पाद यह से काम करेऊ यह उसे करweed आपको जो है ये setting disable करने के बाद आपका time जो है दिखाई कैसे दिखा दुपैर में 12 बजे के बाद 12 बजे के बाद फिर से 12345678 ऐसे करके आपको time दुबारा से सोवने लग जाएगा ठीक है तो इस setting जो ना इस तरह के से काम करती है disable होने के बाद आपके mobile phone में ठीक है अब मैं आपको जो है न ये 24 hour format setting को डूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में ठीक है इसके लिए आपको करना है क्या होगा आपको जो ना अपने mobile phone का setting पेज आपको open करना है ठीक है setting पेज ओपन कर लीजिए setting पेज में आपको सबसे ओपर ये option मिलेगा search setting का इसे select करना है अब यहाँ पर आपको search पार में type करना है 24 hour format ठीक है जो setting का name है वो आप type करिए तो आपको नीचे options हो जागा 24 hour format ठीक है इससे select कर लीजिए इससे होगा क्या आपका mobile phone आपको डिरेक्ट इस setting पेज में लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा तो यह एक shortcut तरीका इस setting को ढूंडने का आपके phone में